आज हम सीखने वाले हैं HTML के अंदर फॉर्म किस तरह से क्रिएट किया जाता है, किस तरह से बनाया जाता है। फॉर्म की यदि हम बात करें तो फॉर्म आप सभी ने देखा होगा। आप फेसबुक अकाउंट बनाते हैं, इंस्टाग्राम अकाउंट बनाते हैं, सब पे आप फॉर्म भरते हैं। एडमिशन के समय भी आपने फॉर्म भरा होगा, कॉलेज एडमिशन के समय। तो एक फॉर्म HTML के अंदर किस तरह से क्रिएट किया जाता है वो हम सीखने वाले हैं। साथ ही साथ उसमें कौन-कौन से एट्रीब्यूट और टैग यूज़ होते हैं वो भी हम सीखेंगे। उसके लिए सबसे पहले हमने नोटपैड ओपन किया है और हम यहाँ पे टैग स्टार्ट करते हैं HTML, उसके बाद टाइटल, और टाइटल के अंदर हम टाइटल दे देते हैं फॉर्म इन HTML। ठीक है, हम HTML form के लिए एक HTML page बना रहे हैं तो हमने इसका टाइटल भी दे दिया फॉर्म इन HTML, और यहाँ पे टाइटल टैग को हमने कर दिया है क्लोज। क्योंकि हम एक साधारण फॉर्म बना रहे हैं इसलिए हम यहाँ पे हेड और CSS अभी अप्लाई नहीं कर रहे हैं। हमने डायरेक्ट टाइटल टैग लिया है, टाइटल के बाद बॉडी टैग ले लिया है। ठीक है, जो CSS की coding हम हेड में करेंगे वो करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अभी हमने यहाँ पे बॉडी टैग ले लिया, एक मैसेज दे देते हैं फॉर्म इन HTML, जो हमारे फॉर्म का पहले मैसेज प्रिंट होगा वहाँ पर। ठीक है, इसके बाद हम दो टैग स्टार्ट करते हैं फॉर्म के लिए। चूँकि हमें फॉर्म लेना है तो फॉर्म एलिमेंट डिफाइन करने के लिए हमने फॉर्म टैग यहाँ पे ले लिया है। ठीक है, फॉर्म टैग लेने से क्या हुआ, डिफाइन हो गया कि आने वाला जो एलिमेंट है वो क्या है, एक फॉर्म है। ठीक है, फॉर्म टैग के बाद हम यहाँ पे कुछ एंट्रीज कंप्लीट करवाने वाले हैं यूजर से, जिसमें उसका फर्स्ट नेम लेंगे। फर्स्ट नेम जो हम यहाँ पे ले रहे हैं यूजर से वो किस फॉर्मेट में होगा, वो एक टेक्स्ट फॉर्मेट में होगा। तो यहाँ पर हम इनपुट टाइप भी क्या ले लेते हैं, एक टेक्स्ट फॉर्मेट ले लेते हैं। ठीक है, और जो फर्स्ट नेम ये हमारा आ गया। इसी प्रकार से जो हमारा सेकंड नेम होगा वो भी एक इनपुट जो उसका होगा क्या होगा, वो टेक्स्ट टाइप का होगा। हमने यहाँ पे बी आर से जो है इसे टैग को क्लोज कर दिया है, सॉरी टैग की लाइन हमने चेंज की है। नेक्स्ट जो हमने टैग लिया है वो है लास्ट नेम टैग, और इसका भी जो टाइप होगा इनपुट का वो कौन सा टाइप होगा, वो होगा एक टेक्स्ट टाइप का। ठीक है, यहाँ पे टेक्स्ट, टेक्स्ट की अगर हम बात करें, जो भी हमारे अल्फ़ाबेट्स में हम वैल्यू इंसर्ट कराते हैं वो टेक्स्ट होता है। बी आर ले लेते हैं नई लाइन के लिए। यहाँ पर दो हमने टेक्स्ट बॉक्स लिए हुए हैं, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। तो दो ब्लॉक यहाँ पे बन के आएंगे टेक्स्ट बॉक्सेस, जिसके अंदर हम एंट्री करेंगे। नेक्स्ट उसके बाद हम लेंगे उसका जेंडर, जो हम यूजर के लिए फॉर्म बना रहे हैं। तो फर्स्ट नेम लास्ट नेम लेने के बाद अगला जो होगा वो हमारा क्या होगा, वो होगा यूज़र का हम यहाँ पे जेंडर पूछेंगे। ठीक है, लाइन ब्रेक किया है बी आर टैग से, और नीचे जो है टाइप दे रहे हैं हम इनपुट टाइप रेडियो। ठीक है, रेडियो बटन में हम वहाँ पे ऑप्शन दे देंगे एक, उसको दे देंगे मेल। ठीक है, बी आर करके न्यू लाइन पे जाएंगे, और नेक्स्ट जो है दूसरा भी हम उसको इनपुट देने वाले हैं, वो भी किस टाइप का, वो भी एक रेडियो बटन टाइप का होगा, जिसकी वैल्यू क्या होगी, वो होगी फीमेल। ठीक है, मतलब दो जो मैसेज प्रिंट होने वाले हैं, एक रेडियो बटन जिसके सामने लिखा होगा मेल और दूसरा क्या होगा फीमेल।
हमने यहाँ पे जेंडर पूछने के लिए रेडियो बटन्स का यूज़ किया, हम यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स भी ले सकते थे, लेकिन यहाँ पे बात करें रेडियो बटन की तो रेडियो बटन का बेनिफिट ये होता है कि उसमें जितने भी आप ऑप्शंस देते हैं उसमें से आप किसी एक को ही सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मेल फीमेल है तो उसमें से आप सिर्फ और सिर्फ एक ही वहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, अब नेक्स्ट एंटर की बात करते हैं तो यूज़र से क्या पूछेंगे, यूज़र से हम यहाँ पर उसके सब्जेक्ट पूछने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने एक मैसेज दे दिया सब्जेक्ट का, और सब्जेक्ट के सामने बाकी सारी चीज़ें आएंगी। तो यहाँ पर हमने बी आर से लाइन ब्रेक कर लिया है और लाइन ब्रेक करके उसके नीचे एक एक करके हम इनपुट लेने वाले हैं। तो इनपुट लेने के लिए इनपुट का जो टाइप होगा, अभी हमने रेडियो बटन लिया था ना, तो उसमें हम किसी एक चीज़ को सेलेक्ट कर सकते थे, और सब्जेक्ट तो क्या होंगे, बहुत सारे होंगे, तो बहुत सारे सब्जेक्ट होंगे। तो अब जो ऑप्शंस आएंगे उसको हम किस फॉर्मेट में लेंगे, इनपुट टाइप उसका हम लेंगे चेक बॉक्स टाइप का। ठीक है, तो एक हमने लिया input check box match, line break करने के लिए बी आर टैग यूज़ किया। ठीक है, इसी प्रकार से हम और आगे एंट्री करेंगे, लिखते हैं फर्स्ट तो हो गया हमारा मैच, सेकंड लेते हैं इनपुट टाइप चेक बॉक्स। यहाँ पर जो हम इनपुट का टाइप ले रहे हैं चेक बॉक्स, ठीक है, वो क्या है, एक इनपुट का attribute है। इनपुट हमारा एलिमेंट है और उसका attribute क्या होगा, टाइप होगा, जो हमने लिया है चेक बॉक्स के फॉर्मेट में। दूसरा सब्जेक्ट भी हमने यहाँ पे ले लिया कंप्यूटर, और बी आर टैग से क्या कर दिया, लाइन को ब्रेक कर दिया। ठीक है, इसी प्रकार से हम आगे की एंट्रियाँ भी कंप्लीट करेंगे। सेकंड हमने ले लिया है कंप्यूटर, थर्ड हमने इनपुट टाइप फिर से बनाया, इनपुट लिया है और टाइप हमने दिया है चेकबॉक्स, और इस चेकबॉक्स में हम हमारा तीसरा जो सब्जेक्ट है इकोनॉमिक्स वो डाल देंगे। बी आर टैग से लाइन को ब्रेक कर लिया है, लाइन ब्रेक करके नेक्स्ट लाइन पे जाएंगे। सब्जेक्ट की एंट्री हमने कंप्लीट कर ली है, सब्जेक्ट हमने यहाँ पे चेकबॉक्स के फॉर्मेट में लिए हैं, और उसके बाद जो यूज़र से हम लेने वाले हैं उसका यूज़र नेम लेने वाले हैं। ठीक है, यूज़र नेम जैसे आप भी कोई फॉर्म भरते हो, जैसे गूगल का बना रहे हो, अकाउंट बना रहे हो या फेसबुक का, तो यहाँ पे यूज़र आईडी या यूज़र नेम हमें बनाना होता है। तो यहाँ पर हमने यूज़र नेम लेने के लिए एक यहाँ पे इनपुट टाइप बनाया है, इनपुट एलिमेंट, और उसका जो हम टाइप लेने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है, यूज़र नेम बना रहे हैं तो यूज़र नेम क्या हो सकता है, टेक्स्ट हो सकता है, नंबर के फॉर्मेट में हो सकता है, मेल आईडी हो सकती है। तो अभी फ़िलहाल हम इसको एक टेक्स्ट फॉर्मेट में लेते हैं। ठीक है, तो यूज़र तो उसको डिस्प्ले होगा डायरेक्ट, और यूज़र की एंट्री करने के लिए जो इनपुट टाइप होगा वो, वो होगा टेक्स्ट टाइप का, और उसका हम वहाँ पे नेम दे देते हैं यूज़र नेम। ठीक है, यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं ये जो नेम है वो आगे हम यूज़ करेंगे कि किस तरह से हम उन चीज़ों को और मतलब उसको किसी दूसरे फंक्शन के थ्रू किस तरह से कॉल करके उसको वहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इनपुट लेना है हमको यहाँ पर और इनपुट लेने के बाद हमने यहाँ पे लाइन को ब्रेक कर दिया। सेकंड जो इनपुट हम उससे लेंगे, यूज़र नेम तो हमने ले लिया है। यूज़र नेम के बाद हम उससे ईमेल आईडी भी उसका इंटर करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमने जो है यहाँ पे एक मैसेज दिया है ईमेल आईडी, और ईमेल आईडी के सामने यहाँ पर एक इनपुट टाइप हम यूज़ कर रहे हैं, ये भी मैं वापस से टेक्स्ट ही ले रहा हूँ, ठीक है। आगे जब हम इसको और ज़्यादा Practical करेंगे तो और भी अलग-अलग तरीके से इस इनपुट को मैं आपको लेके बताऊंगा कि उसमें क्या-क्या कंडीशन हम लगा सकते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे इनपुट टाइप ले लिया, किस टाइप का है ये, टेक्स्ट टाइप का है, उसको एक हमने नेम यहाँ पे डिफाइन कर दिया, ठीक है। अब इससे क्या होगा, दो वैल्यू हमारे पास आ जाएंगे, एक यूज़र नेम और एक ईमेल आईडी, ठीक है। नई लाइन पे जाने के लिए हमने बी आर टैग का फिर से प्रयोग किया है, ठीक है। बी आर टैग क्या करेगा, उसको वापस एक नई लाइन पे ले जाएगा। तो यहाँ पे हमने चेक बॉक्स भी कंप्लीट कर लिया है, यूज़र नेम भी ले लिया है और यहाँ पे मेल आईडी भी ले ली है, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें हो गई, तो अगला हम क्या देंगे, उसको एक सबमिट का बटन दे देंगे कि एंट्री तो कंप्लीट कर दी उसने, ठीक है, सारी एंट्री उसने कंप्लीट कर दी, उसने नेम दे दिया, लास्ट नेम दे दिया, जेंडर दे दिए हैं, सब्जेक्ट उसके दे दिए हैं, ठीक है। ये सारी एंट्री उसने यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। एंट्री कंप्लीट करने के बाद, ठीक है, अब हम क्या चाहते हैं कि जब वो उसने सारी एंट्री कंप्लीट कर ली है तो अब वो क्या करे, उसको अपना जो भी उसका डेटा है उस डेटा को वो सबमिट करके सेव करे, ठीक है। जैसे वो सबमिट बटन पे क्लिक करे, इसका ये सारा का सारा डेटा कहाँ चला जाए, सर्वर पे चला जाए। आखिर हम फॉर्म बनाए क्यों रहे हैं, वो डेटा को सर्वर पे लेने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सबमिट बटन ले लिया है और उस पर जो वैल्यू है, ठीक है, देखिए जैसे ईमेल के लिए हमने अलग से ईमेल लिखा था, यूज़र के लिए हमने अलग से यूज़र लिखा था, ठीक है, तो यूज़र नेम लिखा था, तो वो लिखने की आवश्यकता नहीं है। बटन के ऊपर ही डायरेक्ट हमें जो प्रिंट कराना है वहाँ उसके लिए हम क्या करते हैं, वैल्यू में लिखते हैं सबमिट, ठीक है। अब फॉर्म और बॉडी टैग को क्लोज करके कंट्रोल एस की सहायता से अब हम इसे सेव करते हैं, ठीक है। सेव पे जाएंगे और यहाँ पर हम डेस्कटॉप पे सेव करते हैं, फाइल का नाम दे देते हैं, चूँकि फॉर्म हम बना रहे हैं तो form dot H T M L के नाम से मैं इस फाइल को यहाँ पे सेव कर रहा हूँ और यहाँ पे टाइप हमने चेंज कर लिया है ऑल टाइप, और इसे हमने सेव कर दिया है। सेव करने के बाद अब डेस्कटॉप पे देखते हैं, ये देखिए हमारा ये आ गया है यहाँ पर फॉर्म, ठीक है। इसको हमने ओपन किया है, ये कुछ इस तरह से डिस्प्ले हो रहा है। यहाँ पे देखिए ऊपर हेडिंग आ गई है उसकी, ठीक है, तो सॉरी वहाँ पे मैसेज आ गया है form H T M L tag का, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, ठीक है, जेंडर के लिए रेडियो बटन्स आ गए हैं, सब्जेक्ट के लिए चेक बॉक्स आ गया, यूज़र नेम, ईमेल आईडी और सबमिट का बटन, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा एक फर्स्ट जो हमने बनाया था फॉर्म, ये एक सिंपल सा हमने फॉर्म यहाँ पे क्रिएट कर लिया है, जहाँ फर्स्ट नेम लास्ट नेम और ये सारी चीज़ें यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स है, रेडियो बटन्स है हमारे पास, ठीक है, चेक बॉक्स है, ठीक, और सबमिट का बटन है। coding की यदि हम बात करें तो coding एक बार देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। फॉर्म हमारा स्टार्ट हुआ है, और यहाँ पे जो हमने इनपुट टाइप लिए हुए हैं, ठीक है, रेडियो बटन्स, ठीक, ऊपर हमने लिए text box first name last name के लिए, जेंडर के लिए हमने इनपुट टाइप रेडियो बटन लिया है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि ये जो अलग-अलग टेक्स्ट हमने लिए हुए हैं, टेक्स्ट बॉक्स लिया हुआ है, रेडियो बटन्स लिए हुए हैं, हमने एक ही बार इसको सेव करके जो है रन करके देख लिया है। अब हम क्या करते हैं, एक एक में थोड़ा परिवर्तन करके देखते हैं। तो यहाँ पर मैं जो है ना एक एक्स्ट्रा रेडियो बटन यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने क्या किया, पूरा का पूरा कोड ही कॉपी करके पेस्ट कर दिया वापस से, ठीक है। और यहाँ पर जो है जो मैसेज था हमारे पास एक फीमेल वाला, मैं एक अदर ऑप्शन भी दे देता हूँ इसको, ठीक है। इनपुट टाइप तो क्या है यहाँ पे रेडियो बटन ही है, और यहाँ पे जो मैसेज प्रिंट होगा वो कौन सा होगा, अदर्स का। सेव करते हैं और पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं। ये देखिए यहाँ पर, ठीक है, हमारे पास यहाँ पे एक अदर का ऑप्शन आ चुका है, ठीक। इसी प्रकार से हम जो अभी हमने क्या बना लिया, रेडियो बटन, इसी प्रकार से हम चेकबॉक्स में भी एक नया चेकबॉक्स यहाँ पे लेकर के देखते हैं, ठीक है। इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे इनपुट टाइप लेते हैं चेकबॉक्स, ठीक है। इसको हम सेलेक्ट करके डायरेक्ट मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक। यहाँ पर एक नया चेकबॉक्स आ गया है, इनपुट टाइप है चेकबॉक्स, और वहाँ पे हम एक सब्जेक्ट का नाम दे देते हैं साइंस, ठीक है। और इसको भी हम यहाँ पर बी आर टैग से लाइन को ब्रेक कर देते हैं। कंट्रोल एस की सहायता से हम इसको सेव करते हैं और फाइल पे जा कर के देखते हैं, रिफ्रेश करके इसे, ठीक है। यहाँ पे देखिए नीचे सबसे जो चेक बॉक्स है सब्जेक्ट की लिस्ट में सबसे लास्ट वाला हमारा यहाँ पे साइंस ऐड हो गया है। कंटेंट काफ़ी पास पास दिख रहे हैं तो इनको थोड़ा सा दूर करने के लिए कोडिंग में थोड़ा सा परिवर्तन करते हैं, ठीक है। यहाँ जो हमारा यूज़र नेम और मेल आईडी है सब्जेक्ट के बाद एकदम से चिपका हुआ है, तो उसको नई लाइन पे लाने के लिए हम यहाँ पे एक और बी आर यूज़ कर लेते हैं, जिसकी सहायता से क्या होगा वो थोड़ा हमें अलग दिखेगा, ठीक है। और साथ ही साथ ईमेल आईडी के बाद भी जो है हम एक B R tag extra use कर रहे हैं। सेव किया है, पेज को रिफ्रेश करके देखें, ये देखिए स्क्रीन पे आपको दिख रहा है कि जो हमने यहाँ पे बी आर टैग प्रयोग किए हैं दो, उसकी वजह से क्या हुआ है, साइंस के बाद एक एक्स्ट्रा लाइन आ गई है और यहाँ पे ईमेल आईडी के बाद भी एक एक्स्ट्रा लाइन आ गई है, जिससे कि यूज़र नेम आईडी हमें अलग इंडिविजुअल दिख रहा है और सबमिट का बटन भी हमें थोड़ा दूर वहाँ पे नज़र आ रहा है। तो इस प्रकार से हम एक से ज़्यादा बी आर टैग का प्रयोग करके अलग-अलग लाइनें भी वहाँ पे इंसर्ट करके यहाँ पे थोड़ा सा इसका डिस्प्ले और चेंज कर सकते हैं। सबमिट के बाद यहाँ पर हमने हमारा जो फॉर्म है क्लोज़ कर दिया है, बॉडी क्लोज़ कर दी है। तो आज हमने सीखा कि एक सामान्य फॉर्म HTML में किस तरह से क्रिएट किया जाता है, किस तरह से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्लास में हम सीखेंगे कि इसके ऊपर CSS कैसे अप्लाई की जाती है, इसके ऊपर जो है अलग-अलग ऑपरेशन कैसे ऐड किए जाते हैं, किस प्रकार से जो है एक पेज से दूसरे पेज पे डेटा जंप करता है, साथ ही साथ ये डेटा किस तरह से सर्वर पे जाता है, उसकी कोडिंग भी हम सीखेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए हैव अ गुड डे, धन्यवाद।